Hello friends, welcome to my channel online learning website. दोस्तों, इंडियन हिस्ट्री में हम लोग बात कर रहे हैं अरब राइटर के बारे में, जिसमें हम लोग आज बात करेंगे अलबरूनी के बारे में। दोस्तों, अलबरूनी कौन थे इसके बारे में जानते हैं और उन्होंने क्या क्या योगदान था इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, अलबरूनी का जन्म आधुनिक उज्बेकिस्तान में स्थित एक ख्वारिज्म में सन नौ सौ तिहत्तर में हुआ था। वह फारस का एक प्रसिद्ध विद्वान था, जबकि जो कि मोहम्मद गजनवी के भारत आक्रमण के दौरान उसके साथ आया था। तो दोस्तों, अलबरूनी का जन्म आधुनिक उज्बेकिस्तान के स्थित ख्वारिज्म में सन नौ सौ तिहत्तर में हुआ था और वो फारस का एक प्रसिद्ध विद्वान था, जो कि मोहम्मद गजनवी के भारत आक्रमण के दौरान उसके साथ आया था। वह पहला मुस्लिम लेखक था जिसने भारत की संस्कृति और परंपरा के बारे में व्यापक अध्ययन किया था। अरबी और फारसी के अलावा वह ग्रीक व और संस्कृत का अद्भुत ज्ञाता था। हालांकि वह यूनानी भाषा का जानकार नहीं था, फिर भी वह प्लेटो तथा अन्य यूनानी दार्शनिकों के कार्यों से पूरी तरह परिचित था, जिन्हें उसने अब अरबी अनुवादों के माध्यम से पढ़ा था। आगे बात करते हैं उसके लेखन कार्य में दंत कथाओं से लेकर खगोल विज्ञान और चिकित्सा संबंधी कृतियाँ भी सभी शामिल थी। उसने विभिन्न विषयों पर कई पुस्तकें लिखी थी, जिसके अंतर्गत भूगोल, गणित, भारतीय साहित्य, ज्योतिष और मानचित्रकारी जैसे विषय शामिल हैं। वह युद्ध और लड़ाई के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं देता है। उसने अपने वर्णन में भारत की परंपराओं, रीति रिवाजों और संस्कृति के बड़े पैमाने पर अपना ध्यान आकर्षित किया। उसने लिखा कि वह हर वस्तु जो अपवित्र हो जाती है अपनी पवित्रता की मूल स्थिति को पुनः प्राप्त करने का प्रयास करती है और सफल होती है। सूर्य हवा की को स्वच्छ करता है और समुद्र में नमक पानी को नहीं होता तो पृथ्वी पर जीवन असंभव होता। उसने एक प्रसिद्ध पुस्तक तहकीक ए हिंद का लेखन कार्य किया। इस पुस्तक को किताब उल हिंद के नाम से जाना जाता है। एडवर्ड सी सखाऊ किताब उल हिंद के संपादक और अनुवादक थे। अरबी में लिखी गई अल बिरूनी की कृति किताब उल हिंद की भाषा सरल और स्पष्ट है। तो दोस्तों, ये हमने जाना अलबरूनी के बारे में और इनका भारत में योगदान। अलबरूनी वैज्ञानिक स्वभाव का व्यक्ति था और उसने एस्ट्रोलैब नामक यंत्र की भी सहायता से पहाड़ियों की ऊंचाई की भी गणना की थी। Thanks for watching and sharing.